हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल Tanwar Education में। आज इस वीडियो में हम विश्व इतिहास से संबंधित जितने भी अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनते हैं उन सभी को वन लाइनर वे में डिस्कस करेंगे और ये सारे क्वेश्चन आपके आने वाले सभी वनडे एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। तो आइए पहला क्वेश्चन देखते हैं। यूरोपीय पुनर्जागरण कहाँ से शुरू हुआ था? इटली से। पुनर्जागरण का केंद्र कौन सा था? इटली का फ्लोरेंस नगर। डिवाइन कॉमेडी के लेखक कौन थे? दांते थे। पुनर्जागरण का मुख्य लक्षण क्या था? तार्किकवाद एवं मानववाद। प्रिंस के रचनाकार कौन थे? मैकियावेली थे। पुनर्जागरण का बौद्धिक अर्थ क्या होता है? आंदोलन। पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, यह सिद्धांत किसने दिया था? कोपरनिकस ने। धर्म सुधार आंदोलन किस सदी में शुरू हुआ था? सोलहवीं सदी में। धर्म सुधार आंदोलन के जनक किसे माना जाता है? मार्टिन लूथर किंग को। मार्टिन लूथर किंग ने बाइबल का अनुवाद किस भाषा में किया था? जर्मन भाषा में। अमेरिका के मूल निवासियों को क्या कहा जाता था? Red Indian. अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का तात्कालिक कारण क्या था? बोस्टन की चाय पार्टी। बोस्टन की चाय पार्टी का नेता कौन था? सैमुअल एडम्स। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम के समय ब्रिटिश सेनापति कौन था? लॉर्ड कॉर्नवालिस। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य नेता कौन था? जॉर्ज वॉशिंगटन। अमेरिका ने कब पूर्ण स्वतंत्रता की घोषणा की? जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर में। अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति कौन बने थे? जॉर्ज वॉशिंगटन। अमेरिका में दास व्यापार पर कब प्रतिबंध लगाया गया? 1808 ईस्वी में। पूर्ण रूप से दास प्रथा का उन्मूलन कब किया गया था? अठारह में अब्राहम लिंकन के द्वारा। अमेरिकी राष्ट्रपति के निवास स्थान को क्या कहा जाता है? व्हाइट हाउस कहते हैं। फ्रांसीसी क्रांति से पूर्व फ्रांस में कौन सी व्यवस्था थी? सामंती व्यवस्था थी। फ्रांस की राज्य क्रांति किसके शासनकाल में सत्रह सौ नवासी ईस्वी में हुई थी? लुई सोलहवें के शासनकाल में। फ्रांसीसी क्रांति का नारा क्या था? समानता, स्वतंत्रता एवं बंधुत्व। फ्रांसीसी क्रांति में कौन-कौन दार्शनिकों का योगदान था? वाल्टेयर, रूसो एवं मॉन्टेस्क्यू। सोशल कॉन्ट्रैक्ट किसकी रचना है? रूसो की। नेपोलियन फ्रांस का सम्राट कब बना?
1804 ईस्वी में। सर्वप्रथम राष्ट्रवाद फ्रांस में किसके द्वारा विकसित किया गया था? नेपोलियन बोनापार्ट के द्वारा। आधुनिक फ्रांस का निर्माता किसे कहा जाता है? नेपोलियन बोनापार्ट को। वाटरलू का युद्ध नेपोलियन और मित्र राष्ट्रों के बीच कब हुआ था? जून 1815 ईस्वी में। नेपोलियन को कैद कर कहाँ भेज दिया गया था? सेंट हेलेना द्वीप पर। इटली राष्ट्र का जन्म किस वर्ष हुआ था? 1860 में माना जाता है। इटली का एकीकरण किसने किया? माउंट काबुर ने। लाल कुर्ती सेना का संगठन किसने तैयार किया था? गैरीबाल्डी ने। सबसे शक्तिशाली राज्य प्रशासक कौन था? किसका था? जर्मनी का था। वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करें, शेयर करें। प्रशा के शासक विलियम प्रथम का प्रधानमंत्री कौन था? बिस्मार्क। जर्मनी का एकीकरण का श्रेय किसे है? बिस्मार्क को है। किस युद्ध के बाद जर्मनी का एकीकरण संभव हुआ? सेडान के युद्ध के बाद। वैज्ञानिक समाजवाद का संस्थापक कौन था? कार्ल मार्क्स था। कार्ल मार्क्स कहाँ का निवासी था? जर्मनी का। दुनिया के मजदूरों एक हो का नारा किसने दिया? कार्ल मार्क्स ने दिया था। रूस के शासक को क्या कहा जाता था? जार कहते थे। रूस का अंतिम जार कौन था? निकोलस द्वितीय। लाल सेना का गठन किसने किया था? ट्रॉट्स्की ने किया था। बोल्शेविक दल का नेता कौन था? लेनिन। रूस में नई आर्थिक नीति लेनिन ने कब लागू की थी? 1924 ईस्वी में। आधुनिक रूस का निर्माता किसे माना जाता है? स्टालिन को। मदर किसकी रचना है? मैक्सिम गोर्की की। सर्वप्रथम औद्योगिक क्रांति कहाँ हुई थी? इंग्लैंड में। इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति यानी कि रक्तहीन क्रांति 1688 ईस्वी में किसके समय में हुई थी? जेम्स द्वितीय के समय में। सप्तवर्षीय युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? इंग्लैंड और फ्रांस के बीच। गुलाबों का युद्ध कहाँ हुआ था? इंग्लैंड में। सर्वसाधारण के अधिकारों का घोषणा पत्र क्या था? Magna Carta. प्रथम विश्व युद्ध कब शुरू हुआ था? 28 जुलाई 1914 को। प्रथम विश्व युद्ध का तात्कालिक कारण क्या था? सराजेवो हत्याकांड। प्रथम विश्व युद्ध में कितने देशों ने भाग लिया था? सैंतीस। धुरी राष्ट्रों का नेतृत्व किसने किया था? जर्मनी ने। प्रथम विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ था? 11 नवंबर 1918 को। पेरिस शांति सम्मेलन कब हुआ था? 18 जून 1918 को। किसे प्रथम विश्व युद्ध में सर्वाधिक हानि हुई थी? जर्मनी को।
प्रथम विश्व युद्ध के बाद कौन सा अंतर्राष्ट्रीय संगठन स्थापित किया गया था? राष्ट्र संघ। चीन की क्रांति कब हुई थी? 1911 में। चीनी क्रांति का नेता कौन था? सन यात सेन। चीन में बॉक्सर आंदोलन का नेता कौन था? चे हेंग तिंग। चीनी साम्यवादी गणतंत्र का प्रथम अध्यक्ष कौन था? माओत्से तुंग था। एशिया का मरीज किसे कहा जाता है? चीन को कहते हैं। यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है? तुर्की को। आधुनिक तुर्की का निर्माता किसे कहा जाता है? मुस्तफ़ा कमाल पाशा को। तुर्की कब गणतंत्र बना? 23 अक्टूबर 1923 को। तुर्की गणतंत्र का प्रथम राष्ट्रपति कौन बना? मुस्तफ़ा कमाल पाशा। तुर्की कब धर्मनिरपेक्ष राज्य बना? 1924 ईस्वी में। फासिज्म का उदय कहाँ हुआ था? इटली में। फासिज्म का जन्मदाता कौन थे? मुसोलिनी। फांसी दल के स्वयंसेवक किस तरह के पोशाक पहनते थे? काली कमीज वाली। नाजीवाद का उदय कहाँ हुआ था? जर्मनी में। नाजीवाद का जनक किसे कहते हैं? हिटलर को। हिटलर ने नाजीवाद की स्थापना कब की थी? 1920 ईस्वी में। हिटलर कब जर्मनी का प्रधानमंत्री बना? 1933 ईस्वी में। हिटलर की आत्मकथा का नाम क्या है? मेन कैम्फ। एक राष्ट्र एक नेता का नारा किसने दिया था? हिटलर ने दिया था। हिटलर ने कब आत्महत्या की थी? 30 अप्रैल 1945 को। एशिया का कौन सा देश साम्राज्यवादी था? जापान। जापान ने पहला आक्रमण किसके विरुद्ध किया था? चीन के विरुद्ध। अमेरिका ने जापान पर अणुबमों का प्रयोग 6 अगस्त 1945 ईस्वी को किस स्थान पर किया था? हिरोशिमा पर। द्वितीय विश्व युद्ध कब शुरू हुआ था? 1 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को। द्वितीय विश्व युद्ध में कितने देशों ने भाग लिया था? इकसठ। मानववाद का संस्थापक किसे माना जाता है? पेट्रार्क को। पेट्रोक कहाँ का निवासी था? इटली का निवासी था। इटालियन गद्य का जनक किसे कहा जाता है? कहानीकार बोकेशियो को। आधुनिक विश्व का प्रथम राजनीतिक चिंतन या चिंतक किसे कहा जाता है? फ्लोरेंस निवासी मैकियावेली को। मैकियावेली की प्रसिद्ध पुस्तक जो राज्य का एक नवीन चित्र प्रस्तुत करती है, क्या नाम है? The Prince. आधुनिक राजनीतिक दर्शन का जनक किसे कहा जाता है? मैकियावेली को।
पुनर्जागरण की भावना की पूर्ण अभिव्यक्ति इटली के कलाकारों की कृतियों में मिलती है। ये कलाकार कौन कौन थे? Leonardo da Vinci, Michelangelo और राफेल थे। The last सपर और मोनालिसा नामक अमर चित्रों के रचयिता कौन थे? Leonardo da Vinci. The last judgement एवं the fall of man किसकी कृतियां हैं? माइकल एंजलो की। सिस्तान के गिरजाघर की छत में किसके द्वारा चित्र बनाए गए थे? माइकल एंजलो के द्वारा। राफेल भी इटली का एक चित्रकार था। उसकी सर्वश्रेष्ठ कृति क्या मानी जाती है? जीसस क्राइस्ट की माता मैडोना का चित्र। पुनर्जागरण काल में चित्रकला का जनक किसे माना जाता है? जियोटो को। पुनर्जागरण काल में इंग्लैंड का सर्वश्रेष्ठ निबंधकार कौन था? Francis Bacon. Holland के इरास्मस ने अपनी पुस्तक the praise of folly में व्यंग्यात्मक ढंग से किस पर प्रहार किया है? पादरियों के अनैतिक जीवन एवं ईसाई धर्म की कुरीतियों पर प्रहार किया है। इंग्लैंड के लेखक टॉमस मूर ने अपनी पुस्तक यूटोपिया में किसका चित्र प्रस्तुत किया है? आदर्श समाज का। धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई? इंग्लैंड से। किसे धर्म सुधार आंदोलन का प्रातःकालीन तारा कहा जाता है? जॉन विक्लिफ को। अमेरिका की खोज किसने की थी? क्रिस्टोफर कोलंबस ने। किसके नाम पर अमेरिका का नाम अमेरिका पड़ा? अमेरिगो वेस्पूसी के नाम पर। प्रशांत महासागर का नामकरण किसने किया था? स्पेन निवासी मैगलन ने। समुद्री मार्ग से संपूर्ण विश्व का चक्कर लगाने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? मैगलन था। प्रजातंत्र की स्थापना सर्वप्रथम कहाँ हुई? अमेरिका में। किसे आधुनिक गणतंत्र की जननी कहा जाता है? अमेरिका को। धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना सर्वप्रथम कहाँ हुई? अमेरिका में। अमेरिका सर्वप्रथम स्वतंत्रता के संग्राम के दौरान अमेरिका वासियों का नारा क्या था? अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम के दौरान अमेरिका वासियों का नारा क्या था? प्रतिनिधित्व नहीं तो कर भी नहीं। संसार में सर्वप्रथम लिखित संविधान संयुक्त राज्य अमेरिका में कब लागू किया गया? सत्रह सौ नवासी ईस्वी में। सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में उपनिवेशी सेना के सम्मुख आत्मसमर्पण करने वाला ब्रिटेन का सेनापति कौन था? लॉर्ड कॉर्नवालिस। कौन विश्व का पहला देश था जिसने मनुष्यों की समानता तथा उसके मौलिक अधिकारों की घोषणा की? अमेरिका। मैं ही राज्य हूँ और मेरे शब्द ही कानून है, यह कथन किसका है? लुई चौदहवां का।
वर्साय के शीश महल का निर्माण किसने करवाया था? लुई चौदहवां ने। लुई सोलहवां कब फ्रांस की गद्दी पर बैठा? सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में। लुई सोलहवां की पत्नी एतवानेत कहाँ की राजकुमारी थी? ऑस्ट्रिया की। लुई सोलहवां को किस अपराध के कारण फांसी की सजा दी गई? देशद्रोह के कारण। टेले क्या था? टेले एक प्रकार का भूमिकर था। वॉल्टेयर, मॉन्टेस्क्यू एवं रूसो ने सर्वाधिक योगदान किसमें दिया था? फ्रांसीसी क्रांति में। लेटर्स ऑन इंग्लिश किसकी रचना है? वॉल्टेयर की रचना है। कानून की आत्मा की रचना किसने की थी? मॉन्टेस्क्यू ने की थी। स्टेटस जनरल के अधिवेशन की शुरुआत कब हुई थी? पाँच मई सत्रह सौ नवासी ईस्वी में। मापतोल की दशमलव प्रणाली कहाँ की देन है? फ्रांस की। सांस्कृतिक राष्ट्रीयता का जनक किसे कहा जाता है? हर्डर को कहा जाता है। जर्मनी के आर्थिक राष्ट्रवाद का पिता किसे माना जाता है? फ्रेडरिक लिस्ट को। जर्मनी राष्ट्रीय सभा को किस नाम से जाना जाता था? डायट के नाम से। 1815 ईस्वी से 1850 ईस्वी के बीच जर्मन साम्राज्य पर किसका आधिपत्य था? ऑस्ट्रिया का। फ्रैंकफर्ट संविधान सभा का गठन कब किया गया? मई 1848 ईस्वी में। बिस्मार्क का जन्म 1 अप्रैल 1815 ईस्वी को कहाँ हुआ था? ब्रेडनबर्ग में। बिस्मार्क प्रसा का चांसलर कब बना था? 23 सितंबर अठारह सौ बासठ ईस्वी को। किसने बिस्मार्क को बाजीगर कहा था? विलियम प्रथम ने। किस युद्ध में अठारह सौ छियासठ ईस्वी में ऑस्ट्रिया ने प्रसा के आगे आत्मसमर्पण कर दिया था? सराजेवो के। 23 अगस्त अठारह सौ छियासठ में किस संधि के तहत ऑस्ट्रिया जर्मन संघ में शामिल हो गया था? प्राग संधि के अंतर्गत। फ्रांस एवं प्रशा के बीच सेडान का युद्ध कब हुआ था? 15 जुलाई 1870 ईस्वी को। नेपोलियन तृतीय ने प्रशा के आगे कब आत्मसमर्पण कर दिया था? 1 सितंबर 1870 ईस्वी को। किसने जर्मनी के सम्राट विलियम प्रथम का राज्याभिषेक वर्साय के राजमहल में किया था? बिस्मार्क ने। समाजवाद शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? रॉबर्ट ओवेन ने। रॉबर्ट ओवेन कहाँ का रहने वाला था? वेल्स का रहने वाला था। किसे आदर्शवादी समाजवाद का प्रवक्ता माना जाता है? रॉबर्ट ओवेन को।
फेबियन सोशलिज्म का नेतृत्व किसने किया था? जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने। लंदन में फेबियन सोसाइटी की स्थापना कब की गई? अठारह सौ चौरासी ईस्वी में। रूस में जारशाही व्यवस्था कब समाप्त हुई थी? मार्च 1917 ईस्वी में। रूस का अंतिम जार शासक कौन था? निकोलस द्वितीय। 1917 ईस्वी में हुई रूस क्रांति का तात्कालिक कारण क्या था? प्रथम विश्व युद्ध में रूस की पराजय। 7 नवंबर 1917 ईस्वी को बोल्शेविक क्रांति का नेता कौन था? लेनिन। किसने चेका नामक संगठन बनाया था? लेनिन ने। रूस के किस जार शासक की हत्या बम विस्फोट में हुई थी? अलेक्जेंडर द्वितीय की। एक जार, एक चर्च और एक रूस का नारा किसने दिया था? जार निकोलस द्वितीय ने। रूस में सबसे अधिक जनसंख्या किसकी थी? स्लाव लोगों की थी। अन्ना कैरेनिना के लेखक कौन थे? लियो टॉल्स्टॉय। रूसी साम्यवाद का जनक किसको माना जाता है? प्लेखानोव को। रूस में सोशल डेमोक्रेटिक दल की स्थापना कब हुई थी? 1903 ईस्वी में। सोशल डेमोक्रेटिक दल कितने गुटों में विभाजित था? दो गुटों में विभाजित था, बोल्शेविक तथा मेंशेविक। बोल्शेविक का अर्थ क्या है? बहुसंख्यक। और मेंशेविक का अर्थ क्या होता है? अल्पसंख्यक। बोल्शेविक दल का नेता कौन था? लेनिन था। 16 अप्रैल 1917 ईस्वी को लेनिन ने रूस में क्रांतिकारी योजना प्रकाशित की, जो किस नाम से जानी जाती है? अप्रैल थीसिस के नाम से जानी जाती है। कब लेनिन ने रूस में नई आर्थिक नीति लागू की? 1921 ईस्वी में। लेनिन की मृत्यु कब हुई थी? 1924 में। राइट्स ऑफ मैन के लेखक कौन थे? Thomas Paine. England में औद्योगिक क्रांति की शुरुआत किससे हुई? सूती कपड़ा उद्योग से। औद्योगिक क्रांति की दौड़ में इंग्लैंड का प्रतिद्वंदी कौन था? जर्मनी। किसे चीन का राष्ट्रपिता कहा जाता है? डॉक्टर सन यात सेन को। डॉक्टर सन यात सेन की मृत्यु कब हुई थी? 1925 ईस्वी में। डॉक्टर सन यात सेन की मृत्यु के बाद किसने 1926 ईस्वी में कुओमिंतांग पार्टी का नेतृत्व संभाला था? यांग काई शेक ने। कुओमितांग पार्टी में साम्यवादी लोग कब अलग हुए? 1927 ईस्वी में। चीन में गृह युद्ध कब शुरू हुआ था? 1928 में। 1925 ईस्वी में यूनान के विशाल किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? माओ त्से तुंग ने।
माओ त्से तुंग का जन्म अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में कहाँ हुआ था? हुनान में। चियांग काई सेक ने केंद्रीय सरकार की सत्ता कहाँ संभाली? नानकिंग में। चियांग काई सेक ने अपनी सरकार की स्थापना कहाँ की? फारमोसा में। चियांग काई सेक ने ब्लू शर्ट आतंकवादी दल का गठन किसको दमन करने के लिए किया था? साम्यवादियों को। किसके नेतृत्व में 1 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को साम्यवादी गणराज्य की स्थापना चीन में की गई थी? माओ त्से तुंग के नेतृत्व में। चीनी साम्यवादी गणतंत्र का प्रथम अध्यक्ष कौन था? माओ त्से तुंग था। चीनी जनवादी गणराज्य का प्रथम प्रधानमंत्री कौन था? चाऊ एन लाई। चीन के जनवादी गणराज्य का प्रधानमंत्री कहाँ थी? हुनान में थी। खुले द्वार की नीति कहाँ अपनाई गई थी? चीन में। चीन के द्वार खोलने का श्रेय किसे दिया जाता है? ब्रिटेन को। खुले द्वार की नीति का प्रतिपादक कौन था? जॉन हे। चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना कब हुई थी? 1921 ईस्वी में। जापान में आधुनिकीकरण की प्रक्रिया की शुरुआत किसने की? मुत्सुहितो ने। मुत्सुहितो ने। किस वर्ष जापान में सैनिक सेवा अनिवार्य कर दी गई? अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। जापान ने रूस को कब हराया था? 1905 ईस्वी में। किस संधि के द्वारा जापान रूस युद्ध की समाप्ति हुई थी? पोर्ट्समाउथ की संधि के तहत। जापान ने 1931 ईस्वी में अपनी साम्राज्यवादी आकांक्षाओं की पूर्ति के लिए किस पर आक्रमण किया? मंचूरिया पर। जापान ने कब राष्ट्रसंघ की सदस्यता त्याग दी? 20 मार्च 1933 ईस्वी को। किसे पीत आतंक से संबोधित किया जाता था? जापान को। द्वितीय विश्व युद्ध में जापान ने किसे साथ दिया था? धुरी राष्ट्रों को। द्वितीय विश्व युद्ध में कब जापान ने आत्मसमर्पण किया था? 10 सितंबर 1945 को। द्वितीय विश्व युद्ध का तात्कालिक कारण क्या था? जर्मनी का पोलैंड पर आक्रमण। म्यूनिख पैक्ट कब संपन्न हुआ था? 1938 ईस्वी में। वर्साय की संधि का उल्लंघन 1935 ईस्वी में किसने किया था? जर्मनी ने किया था। स्पेन में गृह युद्ध कब शुरू हुआ था? 1936 ईस्वी में। संयुक्त रूप से इटली एवं जर्मनी का पहला शिकार कौन हुआ था? स्पेन। यदि वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें।
जर्मनी द्वारा सोवियत संघ पर आक्रमण करने की एक योजना का क्या कहा गया है? ऑपरेशन बारबोसा कहा गया है। कब जर्मनी और रूस के आक्रमण समझौते पर हस्ताक्षर हुए थे? 23 अगस्त उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी को। जर्मनी ने रूस पर समझौता उल्लंघन का आरोप लगाकर कब उस पर आक्रमण कर दिया था? जून 1941 ईस्वी में। द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मनी की ओर से इटली ने कब प्रवेश किया था? 10 जून 1940 ईस्वी को। द्वितीय विश्व युद्ध में अमेरिका का प्रवेश कब हुआ था? 8 सितंबर 1941 को। द्वितीय विश्व युद्ध के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? Winston Churchill। द्वितीय विश्व युद्ध के समय अमेरिका का राष्ट्रपति कौन था? Franklin D Roosevelt. Versailles की संधि को किस नाम से जाना जाता है? आरोपित संधि के नाम से जाना जाता है। द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मनी की पराजय का श्रेय किसे दिया जाता है? रूस को। द्वितीय विश्व युद्ध में मित्र राष्ट्रों द्वारा पराजित होने वाला अंतिम देश कौन सा था? जापान। अमेरिका ने हिरोशिमा पर किस नाम से एटम बम गिराया था? फैटमैन। अमेरिका ने नागासाकी पर किस नाम से एटम बम गिराया था? Little boy. तो आज यहाँ पे जितने क्वेश्चन बनते थे विश्व इतिहास संबंधित वो डिस्कस किए गए हैं। उम्मीद है आपको क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे और आपके आने वाले एग्जाम के लिए लाभदायक भी होंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर। जय हिंद, जय भारत।